चित्रा जी, वो शांति तो दिख ही रही है। चित्रा जी, बहरहाल मैं आश्चर्यचकित हूँ। आप देखिए, ये जो सुविधा की जातिवादी है, अभी तुरंत इन्होंने कहा कि मैं भी ब्राह्मण हूँ और आप चित्रा जी, आप भी ब्राह्मण हैं और मैं आपसे बड़ा वाला ब्राह्मण हूँ और इनका सबसे बड़ा वाला ब्राह्मण जो कोट के ऊपर जनेऊ पहनता है, जब हिंदुओं के ऊपर करौली में आक्रमण होता है तो वो सबसे बड़ा वाला ब्राह्मण पता नहीं कहाँ छुपा हुआ है, कोट के ऊपर से जनेऊ उतार कर।
आप बेहतर है कोई निजी, बेहतर है निजी कटाक्ष ना करें। संबित जी बेहतर रहेगा निजी कटाक्ष ना करें, बेहतर रहेगा।
मैं बीच में, मैं बीच में नहीं बोलता हूँ चित्रा जी। चित, चित्रा जी, मैं इनके बीच में बोलता नहीं हूँ, ये शांति से जरा सुन ले।
ठीक है, आपकी बारी आएगी मुकेश जी, बोलिएगा, उनको बोल लेने दीजिए। ठीक है ठीक है, बोलिए बोलिए।
नहीं, ये गलत कटाक्ष कर रहे हैं, जनेऊ वाली जो बात है,
ठीक है, आपकी बारी आएगी तो आप बोल लीजिएगा।
चित्रा
ये जनेऊ वाली बात गलत कटाक्ष कर रहे हैं।
आपकी जब आपकी जब बारी आएगी तब बोल लीजिएगा मुकेश शर्मा जी, एक बार उनकी बात हो जाए।
चित्रा जी, इनको, चित्रा जी, इस प्रकार की अभद्रता नहीं, अभद्रता नहीं, ये हेडमास्टर की तरह चिल्लाना बंद करें।
ठीक है,
चित्रा जी, नंबर एक, निजी कटाक्ष, निजी कटाक्ष क्या होता है?
तो मैं आपसे ट्यूशन लेने नहीं आया हूँ, आप मेरे हेडमास्टर नहीं है, ध्यान रखिएगा।
चित्रा जी, आप ही के शो में एक पार्ट नहीं, नहीं पार्ट, चित्रा जी प्लीज अभद्रता बंद करवाएं।
अरे एक एक करके बोले मुकेश शर्मा जी, आपकी बारी आएगी तब आप बोल लीजिएगा। दोनों
चित्रा जी,
आप
लोग साथ में बोलेंगे
ये
अधरता आप कर रहे हैं,
समझ में नहीं आएगा।
अभद्रता, रस्सी
मुकेश जी
आप थोड़ा
जल गई, इनका
दोनों लोग
भाषा का भाषा का
बल नहीं गया,
बोलेंगे समझ में नहीं आएगा, प्लीज एक एक
संयम में रहे, भाषा संयम में रखें।
ये रस्सी जल गई, Congress
करके, एक एक करके,
मुझे आपकी
पार्टी पाँच सीट में
एक एक
भाषा बोलनी आती है,
सिमट कर रह गई, फिर
करके मुकेश शर्मा जी
मुझे
भी इनका बल नहीं
please,
आपकी भाषा, अरे रंगा बिल्ला की पार्टी के लोग मुझसे क्या
गया है। आप देखिए इतना अहंकार है इन
Mukesh Sharma ji please, Mukesh Sharma
बात करेंगे? रंगा बिल्ला,
लोगों में भरा हुआ।
ji please,
रंगा बिल्ला की पार्टी के लोग क्या बात करेंगे मुझसे?
Mukesh Sharma ji ये तरीका ठीक नहीं है। देखिए अगर आप बार बार उनके बीच में बोलेंगे तो मुझे मजबूरन आपका ऑडियो डाउन कराना पड़ेगा।
इनका तरीका ठीक है, ये कोर्ट के ऊपर से जनेऊ की बात करें
प्लीज सर, ये बिल्कुल तरीका ठीक नहीं है। गीता भट्ट भी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, राजनीतिक विश्लेषक, उनके पास मैं जाऊंगी। लेकिन मुकेश जी मुझे उम्मीद है पूरी कि आप डिबेट की मर्यादा का सम्मान करेंगे और थोड़ी देर चुप रहेंगे।
नहीं, इन्होंने सही भाषा का इस्तेमाल किया है
आप डॉक्टर संबित को सुन लीजिए, उसके बाद आप बोलिएगा मुकेश शर्मा जी, प्लीज। संबित जी।
देखिए, ये हमारे पार्टी को रंगा बिड़ला की पार्टी कहेंगे, ये गाली भी देंगे, मैं समझ सकता हूं इनकी मानसिकता और इनके फ्रस्ट्रेशन को। मैं इन्हें क्षमा करता हूं और मैं आशा करता हूं ये शांति से मुझे सुनेंगे। देखिए, मुझे तो आश्चर्य इस बात का हो रहा है, आप सोच के देखिए जरा, निजी टिप्पणी, निजी टिप्पणी क्या होती है? इन्होंने एक देश के बड़े चैनल में कहा कि मैं ब्राह्मण हूं और आप एंकर साहिबा आप ब्राह्मण हैं और मैं बड़ा ब्राह्मण हूं, मतलब मेरा घराना जो ब्राह्मण का है वो बड़ा ब्राह्मण है। और फिर इन्हीं की पार्टी ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की पे इतनी बड़ी बड़ी भाषण करती है।
नहीं कहा मैंने।
ब्राह्मणों के कारण, ब्राह्मणों के कारण किस प्रकार के अत्याचार होते हैं, इन्हीं की पार्टी जाके बाकी राज्यों में ये विषय पे प्रचार करती है। और कोर्ट के ऊपर जनेऊ पहन के अपने आप को ब्राह्मण कहना ये निजी टिप्पणी नहीं है। ये राहुल गांधी ने स्वयं कहा था कि मैं सबसे बड़ा ब्राह्मण हूं, मैं सबसे बड़ा हिंदू हूं। ये इस प्रकार की तुष्टिकरण के कारण आज Congress की यह हालत है। देखिए चित्रा जी, राजस्थान में इन्होंने कहा रमजान में जो मुसलमान इलाके हैं उस पे हम बिजली से जगमगाएंगे, कोई आपत्ति नहीं है। नवरात्र भी चल रहे हैं, कभी इन, इनकी हिम्मत है ये कह दे कि हिंदू इलाके इनके मुंह से निकलेगा नहीं। उस समय ये सारे लोग सेक्युलर बन जाएंगे, क्योंकि मैंने तो कभी किसी Congress के नेता के मुंह से ये नहीं सुना है कि हिंदू इलाके, आपने कभी सुना है क्या हिंदू इलाके? मुस्लिम इलाके इनके डिक्शनरी में है, मगर हिंदू इलाके इनके डिक्शनरी में नहीं है, क्योंकि ये तुष्टि और ये जो हिंदुस्तान के विभाजन के पीछे इसी प्रकार के, इसी प्रकार की वोकैबुलरी थी, मुस्लिम इलाके।
ये ये क्या संबित जी आप बात कर रहे हैं, हिंदुस्तान का विभाजन कहां से आ गया बीच में?
इन्होंने कहा कि ये बहुत सामान्य सी बात है, इसमें इतना ये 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 इनको जरा शांत कर दीजिए, फ्रस्ट्रेटेड हैं।
वो कह रहे हैं कि हिंदू इलाके का जिक्र क्यों नहीं आता है मुकेश शर्मा जी? मुस्लिम तुष्टिकरण का काम करती है Congress पार्टी।
हाँ मैं बोल रहा हूँ।
एक बार उनकी बात पूरी हो जाए, उसके बाद आप इसका जवाब दे दीजिएगा। एक बार तो उनकी बात पूरी हो जाए,
मैं मैं, मैं पूरा मैं पूरा मैं पूरा विषय रख लूं, आपने हमारे अध्यक्ष जी के विषय में भी कहा है, मैं ये सारे विषय रख लूं फिर आप बोलिएगा। आपने कहा करौली में जो हुआ नड्डा जी नड्डा जी के भाषण के कारण हुआ, नड्डा जी के भाषण के कारण हुआ। अरे एक मुस्लिम इलाके, कोट अनकोट, अखबारों में छपा, आप लोगों ने कहा कि मुस्लिम इलाके में भगवा रैली हो गई, और आप जानते हैं कौन इसके लिए जिम्मेदार है? आपका काउंसलर, Congress पार्टी का काउंसलर मतलूब मतलूब अहमद, आपने एफआईआर दर्ज किया है। आपकी सरकार ने मतलूब अहमद के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है और मतलूब अहमद अभी भागा भागा फिर रहा है, वो एब्सकॉन्डिंग है। तो ये नड्डा जी का नाम आप लेने से पहले सौ बार सोचिए और इस प्रकार के चेहरे मत बनाइए, भयावह चेहरे। मतलूब अहमद आपका काउंसलर है, मस्जिद के ऊपर से और अपने जिम के ऊपर से इसने पहले से ही मास्क पहन करके, पहले से घरों के ऊपर पत्थर कौन रखता है, पेट्रोल बम कौन रखता है?
छोड़िए आप।
जब वहां से रैली शांतिप्रिय तरीके से रैली गुजर रही थी तो पहले से मास्क पहने लोग वहां खड़े थे और वहां पत्थर की शिलाएं फेंक रहे थे, जिसको पट्टियां कहते हैं rajasthan में, पत्थर की पट्टियां। और तमाम न्यूज चैनल्स ने जाकर के उन छतों का मुआयना किया है, उन छतों के ऊपर टनों टन पट्टियां रखी हुई थी पहले से, पहले से ही आपने तैयारी कर रखी थी, पेट्रोल बम पहले से ही रख रखे थे। मैं आपको बता दूं, ये Congress के प्रवक्ता यहां मौजूद है और चित्रा जी बहुत ही जिम्मेदारी के साथ बता रहा हूं, मुझे क्षमा करिएगा, इस प्रकार के लोगों के कारण ही जो लोग अपने बेनिफिट के कारण हिंदुओं का हनन करते हैं, ऐसे लोगों के कारण ही देश का विभाजन एक बार नहीं सैकड़ों बार इस विराट राष्ट्र का विभाजन हुआ है। कहां तो अंकोर मठ से लेके पूरी जगह हम फैले हुए थे, कहां सिमट सिमट कर आज रह गए हैं।
जवाब दीजिए मुकेश शर्मा जी इस पर। वो बार बार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि मुस्लिम बाहुल्य इलाके, मुस्लिम इलाके, हिंदू इलाकों का जिक्र आखिर क्यों नहीं किया जाता है आपकी सरकार की ओर से?
ऐसे लोगों के कारण जो अपने फायदे के लिए हिंदुओं को बेचने का काम करते हैं।
उनके त्योहारों का जिक्र क्यों नहीं किया जाता है? और मैं तो नवरात्र को लेकर सवाल पूछ रही हूं, मतलब नवरात्र में अभी जो लोग नौ दिनों का व्रत कर रहे हैं वो आराम से अंधेरे में रहें, उनके सुध लेने की जरूरत नहीं है।
मैं बोलूं चित्रा जी?
जी बिल्कुल मुकेश जी बोलिए, आप ही से ये सवाल है।
हाँ, मेरे से सवाल संबित ने भी जी ने भी किया, उसका भी जवाब दूंगा। मेरा ये कहना है, पहली बात तो मैंने ये नहीं कहा कि मैं आपसे बड़ा ब्राह्मण हूं, संबित जी गलत इंटरप्रेट मत कीजिए। दूसरी बात, चित्रा जी ने मुझे ब्राह्मण कहा, मैंने ब्राह्मण का सवाल नहीं उठाया। मैं ये बड़े साफ तौर पर मैंने पहले कहा था, मैं फिर दोहराना चाहता हूं, हमारे लिए मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो, चर्च हो, हमारे लिए सब आस्था की जगह है और हम सबका बराबर सम्मान करते हैं।
कहां बराबर का सम्मान कर रहे हैं सर मुकेश शर्मा जी?
अगर अरे आ रहा हूं ना मैं, अब आप, आप देखिए, मैं, आप मुझे कहती है मैं बीच में ना बोलूं, आप हमें सुनना नहीं चाहते, हमारे पक्ष को नहीं सुनना चाहते, मैं बैठ जाता हूँ, चुप हो जाता हूँ।
लोगों के जहन में है ना ये सवाल। अरे मैं मैं तो सवाल पूछूँगी ना, मुझे तो नहीं रोकिएगा ना आप। ठीक, नहीं आप बोल, मुकेश शर्मा जी, मैं तो सवाल पूछूँगी ना आपसे, इसीलिए तो बुलाया है आपको जवाब देने के लिए।
आप वो देश के,
अब मुझे भी सवाल पूछने से आप मना कर देंगे तो यहाँ पर रैली थोड़ी ना चल रही है भाषणबाजी के लिए।
उन्होंने देश के, उन्होंने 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 देश के विभाजन का आरोप लगाया है हमारे पे। देश का विभाजन सारा देश जानता है, भारतीय जनता पार्टी कर रही है, और आप जिस नाम पर करते हैं वो सब देश जानता है, कोई छिपा हुआ किसी से नहीं है। चुनाव में हार जीत एक अलग विषय है, BJP की नीति सब जानते हैं। मैं ये कहना चाहता हूं, हमारे लिए सब बराबर है। हम होली दिवाली पर, त्योहारों पर ऐसी व्यवस्थाएं करते रहे हैं, इसमें कोई हमने गुनाह नहीं किया।
हम्म
जहां तक आपने पार्षद का नाम लिया है, जो गुनाह करेगा एक Congress की सरकार में हो सकता है, हम कभी गुनाहगार को बख्शते नहीं है।
हम्म
ये आपकी सरकारों में होता है, शक्ल देखकर टीका करने का काम हमारी सरकारों में नहीं होता है। और आपने जो राहुल जी के बारे में टिप्पणी की है, मुझे उस पर सख्त इतराज है। हिंदू का सर्टिफिकेट लेने के लिए BJP के प्रमाण की जरूरत नहीं है। कोई BJP हिंदू का सर्टिफिकेट बांटने की यूनिवर्सिटी नहीं है। ये गलतफहमी आप दिमाग से निकालिए।
ठीक है,
ये हाँ, ये ये सर्टिफिकेट बांटना बंद करिए आप।
ठीक।
और।